Everyone, welcome back to Bioholic jankari kendra. आज मैं आपको सिखाने वाली हूं कि शराब पीने के बाद लोग इतने बहक क्यों जाते हैं। इसे हम कहते हैं alcoholic cerebellar degeneration. Cerebellum is the part of the brain, इसे हम ट्री ऑफ लाइफ कहते हैं। ज्यादा अल्कोहल कंजम्पशन पे इसके जो न्यूरॉन्स होते हैं ये डीजनरेट होने लगते हैं, खराब होने लगते हैं। सेरिबेलम आपके बॉडी में कोऑर्डिनेटेड मूवमेंट कराता है कि इस हाथ के बाद ये हाथ उठना है, ये पैर के बाद ये पैर चलना है, आपकी पलकें ऐसे झपकेंगी, आप ऐसा बोलोगे। पर ज्यादा अल्कोहल पीने पर यह काम नहीं करता, जिसकी वजह से आपकी जो स्पीच होती है वो स्लर्ड हो जाती है, आप ढंग से बोल नहीं पाते, आप ढंग से चल नहीं पाते, आप झटके मारते हो, आप कपकपाते हो, आपकी जो पलकें होती हैं वो बहुत धीरे-धीरे चलने लगती हैं। बहुत ज़्यादा शराब पीने पर आपका सेरिबेलम डीजनरेट नॉर्मली हो जाता है। शराब नहीं भी पियोगे तो भी आप ऐसा ही करोगे, इसलिए शराब पीना हानिकारक होता है। दूसरों को यही सिखाइए, ये चीज़ कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। I hope you learn and enjoyed the session of Bioholic jankari kendra. Next jankari में मिलूंगी बच्चों। Thank you so much and bye bye.